Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर स्थिति अब बिल्कुल साफ हो गई है। पचासी हज़ार पद रिक्त हैं, सरकार ने ये बात माना, लेकिन इन पदों पर भर्ती का क्या अपडेट है ये बात करेंगे आगे वीडियो में। बीएड को प्राइमरी में मौका दिया जाएगा या नहीं और नई भर्ती को लेकर क्या स्थिति है। इस समय विधानसभा का सत्र चल रहा है, विपक्ष के द्वारा ये सवाल उठाया गया कि प्राथमिक में कितने पद रिक्त हैं, इन पदों पर भर्ती होगी कि नहीं होगी, बीएड को मौका मिलेगा नहीं मिलेगा, सारा यहाँ पर सवाल पूछा गया। आप देख सकते हैं ये सवाल श्री अनिल प्रधान माननीय सदस्य विधानसभा द्वारा पूछा गया और इसका जवाब दिया है बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने। आपको पता ही है संदीप सिंह जी इस समय बेसिक शिक्षा मंत्री हैं उत्तर प्रदेश में। तो क्या उन्होंने बताया, ये जानना जरूरी है क्योंकि लगातार इस समय छात्र आंदोलन भी कर रहे हैं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। पिछली जो भर्ती आई थी यूपी में वो 2018 में आया था, उनहत्तर हज़ार की शिक्षक भर्ती प्राइमरी में। उसके बाद पाँच साल से अधिक का समय बीत गया, कोई भर्ती हुई नहीं। तो यहाँ पर सबसे पहला सवाल यही था कि क्या बेसिक शिक्षा मंत्री बताने की कृपा करेंगे कि प्रदेश में प्राथमिक विद्यालय में शिक्षकों के कितने पद वर्तमान में रिक्त हैं। ठीक है, तो इसका जवाब देखिए, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में स्वीकृत चार लाख सत्रह हजार आठ सौ छियासी पदों के सापेक्ष प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक के पचासी हज़ार एक सौ बावन पद रिक्त हैं। तो यहाँ पर प्राथमिक विद्यालय में चार लाख सत्रह हज़ार आठ सौ छियासी पद स्वीकृत हैं, प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक, इनमें से पचासी हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं। इससे पहले उनहत्तर हज़ार के शिक्षक भर्ती की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दिया गया था कि वन टू फाइव में, सिर्फ वन टू फाइव में सहायक अध्यापक की इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद रिक्त हैं। इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद उसमें बताया गया था 2020 के आसपास। और अब यहाँ पर सहायक अध्यापक के साथ प्रधानाध्यापक को भी जोड़ा गया है, यानी कि इसमें इक्यावन हज़ार एक सौ बारह के बाद जो पद हैं वो मेरे हिसाब से प्रधानाध्यापक के ही पद हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि चौंतीस हज़ार के आसपास प्रधानाध्यापक के पद इसमें रिक्त हैं, लेकिन इन पदों पर भर्ती होगी कि नहीं होगी इसकी बात करते हैं। तो यहाँ पर आगे पूछा गया था कि क्या सरकार प्राथमिक शिक्षकों के रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए टेट उत्तीर्ण बीएड बीटीसी डीएलएड डिग्रीधारियों के लिए विज्ञापन जारी करेगी। तो देखिए क्या जवाब दिया गया है, जी नहीं, कोई भी भर्ती होने नहीं जा रही है। बिल्कुल ये साफ साफ कह रही है सरकार। सरकार के शिक्षा मंत्री जिनको भर्ती देनी है वो साफ कह रहे हैं कि हम भर्ती नहीं दे रहे हैं। तो 2024 में भी कोई भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं हो रही है उत्तर प्रदेश में। ठीक है, नया शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन की कार्रवाई हो रही है। इसके बाद जो कुछ लंबित परीक्षाएं हैं TGT PGT वगैरह की वो कराया जाएगा। में भी हो सकता है यूपी टेट कराएं ना कराएं, लेकिन प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर साफ साफ इन्होंने कह दिया कि कोई भी भर्ती नहीं आ रही है। जो छात्र आंदोलन कर रहे हैं इस समय उनके लिए बहुत बड़े सदमे की खबर है, लेकिन जो है वो यही है और सच्चाई बताना मेरा काम है। इस समय बिहार में लगातार भर्तियां आ रही हैं। आज ही ऑफिशियल ऐलान हुआ कि टी आर थ्री होने जा रहा है एक लाख के आसपास पदों पर। जो परीक्षा अगस्त में होनी थी वो मार्च में होगा। दस फरवरी से आवेदन लिए जाएंगे। अगस्त में फिर एक लाख पदों पर भर्ती होगी। भर्ती के बाद भर्ती, तैयारी और पढ़ने का समय नहीं मिल रहा है बच्चों को। और यहाँ पर पाँच पाँच साल, छः छः साल बीत गए यूपी में, अभी भी जवाब है जी नहीं, कोई भी भर्ती नहीं हो रही है। ठीक है, अब भर्ती क्यों नहीं हो रही है इसका इन्होंने आगे बताया है एक्सप्लेनेशन। परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में नामांकित छात्र संख्या जो है वो एक करोड़ पाँच लाख छः हज़ार तीन सौ उन्यासी है और कार्यरत जो अध्यापक हैं वो तीन लाख बत्तीस हज़ार सात सौ चौंतीस हैं। इस प्रकार जो शिक्षक और छात्र का अनुपात है वो इकतीस इस टू वन का है, यानी कि इकतीस छात्रों पर एक शिक्षक है। प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षा मित्रों की संख्या जो है वो एक लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ छाछठ है और ये भी प्राइमरी में पढ़ा रहे हैं, ऐसा सरकार का कहना है। तो शिक्षा मित्रों को यदि हम जोड़ दें तो जो छात्र शिक्षक अनुपात है वो 21 छात्रों पर एक शिक्षक का हो जाता है। मानक में 30 बच्चों पर एक शिक्षक की आवश्यकता होती है। उत्तर प्रदेश में हर 21 बच्चे पर एक शिक्षक अवेलेबल है, तो ज़रूरत से ज़्यादा शिक्षक हैं उत्तर प्रदेश में। ऐसे में मानक पूर्ण है और किसी भी भर्ती की आवश्यकता नहीं है। जबकि कोरोना काल के समय और उसके बाद भी सरकार ने ये लगातार अपना पीठ थपथपाया कि हमने करोड़ों नए बच्चों का नामांकन किया है। पिछले पाँच सालों में कोई भर्ती हुई नहीं। हर साल यदि दस हज़ार ही शिक्षक रिटायर होते हों तो पाँच साल में पचास हज़ार तो रिक्तियाँ ऐसे ही हुई, लेकिन उसके बावजूद इक्कीस इस टू वन का छात्र शिक्षक अनुपात है। ऐसे में भर्ती की कोई आवश्यकता है ही नहीं। हालांकि टोटल जो स्वीकृत पद हैं उसके हिसाब से रिक्तियां तो हैं, लेकिन छात्र शिक्षक अनुपात के हिसाब से रिक्तियों की गणना हो रही है तो सरप्लस शिक्षक हो जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में। ठीक है, इससे पहले आई थिंक 26 बच्चों पर एक शिक्षक का अनुपात आया था कुछ समय पहले, मुझे याद आ रहा है। उसके बाद तो कोई भर्ती हुई नहीं, उसके बावजूद ये 26 से 21 कैसे हो गया, ये शिक्षा मंत्री और सरकार बेहतर समझती होगी। बाकी इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो आगे इसमें जो सवाल पूछा गया था कि बीएड धारियों को प्राइमरी में मौका मिलेगा या नहीं, तो सरकार का बिल्कुल स्पष्ट इसमें जवाब है कि सर्वोच्च न्यायालय में जो मामला सुना गया था Devesh Sharma versus Union of India, इसमें जो ऑर्डर आया 11 अगस्त 2023 को, इसमें ये साफ साफ कहा गया है कि बीएड अभ्यर्थी वन टू फाइव में पढ़ाने के लिए अब एलिजिबल नहीं है। तो अब भविष्य में जब भी भर्ती आएगी वन टू फाइव की तो उसमें बीएड वाले फॉर्म नहीं भरेंगे। तो ये लेटेस्ट अपडेट है उत्तर प्रदेश की प्राथमिक शिक्षक भर्ती से संबंधित। बाकी बिल्कुल साफ है कि बिहार में रोज़गार एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है, चुनाव में लगातार वहाँ पर भर्तियाँ आ रही हैं। जो मुद्दा बनेगा, जो मुद्दा आप बनाएंगे, जिस मुद्दे पर आप वोट करेंगे, सरकार भी वही काम करेगी। बिहार में रोज़गार मुद्दा है और इसी वजह से चाहे आरजेडी हो, जेडीयू हो और बीजेपी के साथ नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री हैं, फिर भी भर्तियाँ तो आ ही रही हैं। तो इसमें हमारी और आपकी कमी है। हमारा और आपका ये जिम्मेदारी होना चाहिए कि हम किस मुद्दे पर वोट कर रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.